हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसे जैसे एक एक दिन बीतते जा रहे हैं, आप लोग का प्रेशर और बढ़ता जा रहा है, यानी कि रिजल्ट को लेकर के और आप लोग परेशान होते जा रहे हैं। आपकी क्यूरियोसिटी बढ़ती जा रही है कि आ जाएगा रिजल्ट, कि कल आएगा, कब आएगा, मतलब कि क्योंकि आपको मालूम है कि लगभग सारे मीडिया रिपोर्ट्स एक ही बात कह रहे हैं कि आपका सितंबर में रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन सच्चाई क्या है ये जानना आपको बहुत ज़रूरी है। वैसे मैं आपको कई बार बता चुका हूँ with reason, with proof, with logic, यानी हर तरह से मैं प्रूफ कर चुका हूँ कि सितंबर में रिजल्ट नहीं आने वाला है। फिर भी मीडिया वाले हार नहीं मान रहे हैं, उनका एक ही रट है, सितंबर में ही आएगा। और उन्हीं के बात पे विश्वास करके आप लोग कमेंट बॉक्स में कह रहे हैं कि सितंबर में जरूर रिजल्ट आ जाएगा। ऐसा आप लोग क्यों कह रहे हैं? क्योंकि आप लोग रेलवे को पास से जानते नहीं हैं। आप लोग रेलवे के बारे में मतलब इतना नहीं पता कर पा रहे हैं कि रेलवे अभी जल्दी रिजल्ट दिया है, उसका ही अंदाज़ा लगा दीजिए, वो नौ महीने बाद रिजल्ट दिया है। आखिर रिजल्ट देने में इतना टाइम क्यों लगा? बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि सब कुछ ऑनलाइन काम हो रहा है, एक दिन में हो जाएगा, सॉफ्टवेयर से काम। अरे भाई, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर कहीं से भी काम हो, आप कंप्यूटर को कमांड देते तभी तो वर्क करता है। जब कमांड ही नहीं देंगे तो कैसे वर्क करेगा? और कंप्यूटर में भी टाइम लगता है। फाइल कॉपी करते हैं, अगर एक एमबी का फाइल कॉपी करना होता है तो मान लीजिए अगर कुछ सेकंड लगता है तो क्या सौ एमबी का फाइल कॉपी करने में उतने ही सेकंड लगेगा? ऐसा नहीं है ना। कुछ लोग मेरे मतलब मेरे ही कमेंट बॉक्स में लॉजिक दे रहे थे कि सिस्टम में नंबर ऑफ कैंडिडेट्स डिपेंड नहीं करता है, मतलब सॉफ्टवेयर में सॉफ्टवेयर में कुछ भी हो जाएगा, सबका एक दिन में हो जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं होता है फ्रेंड्स। कंप्यूटर आप लोग यूज़ करते होंगे तब तो आइडिया होगा ही होगा कि कहीं भी नंबर डिपेंड करता है, चाहे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हो, चाहे फाइल साइज हो, कुछ भी हो, डिपेंड करता है। जब कैंडिडेट संख्या अधिक रहेगी तो उनका भी फाइल साइज बड़ा हो जाएगा किसी भी काम के लिए, और जब कैंडिडेट संख्या कम रहेगा तो फाइल साइज कम हो जाएगा। यानी कि इतना जल्दी रिजल्ट प्रिपेयर करना बिल्कुल इम्पॉसिबल है, जो मैं आपसे शुरू से लगातार कह रहा हूँ। एक दो रिजल्ट जल्दी आए थे जिनको टीसीएस ने नहीं कराया था, और जो मतलब जिनके जिनमें कैंडिडेट संख्या भी काफ़ी कम थी। बार बार लोग जेई का एग्जाम्पल देते हैं। जेई का एग्जाम जो है उसमें केवल तीस लाख कैंडिडेट थे और यहाँ पे एक लाख छब्बीस लाख कैंडिडेट थे, एक करोड़ छब्बीस लाख कैंडिडेट थे। तो आप समझ लीजिए कितना मतलब डिफरेंस है, लगभग ये उसके पाँच गुना कैंडिडेट्स हो जा रहे हैं, पाँच गुना चार गुना कह सकते हैं। और आप अंदाज़ा लगाइए उसमें वो रिजल्ट दे दिए। और वहाँ पर रिजल्ट देने का भी एक और रीज़न होता है, क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ फ्रेंड्स, रेलवे का एक और रूल है कि जब उसका नेक्स्ट स्टेज एग्जाम क्लियर रहता है, यानी कब वो करा सकता है, तभी वो इससे पहले के स्टेज का रिजल्ट देता है। यानी कि जेई का जो क्या था, टाइम खाली था आगे सीबीटी टू कराने के लिए, सीबीटी वन का रिजल्ट तत्काल दे दिया। लेकिन यहाँ पे अभी क्या है, अभी टीसीएस के पास टाइम नहीं है, ना ही वो एग्जाम करा सकता है, ना ही इसलिए रिजल्ट दे सकता है। लेकिन फिर भी न्यूज़ रिपोर्ट्स वगैरह हम देख लेते हैं, और अगर सितंबर में नहीं आता है तो फिर क्या नवंबर में आएगा, या फिर नवंबर में भी नहीं आ पाएगा, अगले साल ही अब संभव है। अभी कुछ और भी पॉसिबिलिटीज़ हैं जिसमें हम बात करेंगे, ठीक है। तो आज ही आप लोग समझ लीजिए। लेकिन एक बात तो तय है फ्रेंड्स, सीबीटी इसके तुरंत बाद होगा, इसमें मैं लिखा हूँ सीबीटी भी तुरंत होगा, क्योंकि रेलवे का रूल है। और यही कारण है कोविड की वजह से जो इसके रिजल्ट को रोक दिया गया था, एम आई कैटेगरीज के, क्योंकि रिजल्ट तो लोग बना सकते थे, ऑफिस में काम चल रहा था, लेकिन प्रॉब्लम क्या था, ये लोग सीबीटी टू तत्काल नहीं करा, सॉरी मतलब जो उसका स्किल टेस्ट है तत्काल नहीं करा पाते। यही कारण है कि रिजल्ट को भी रोक दिए, क्योंकि रेलवे एक फंडा अपना लिया कि पंद्रह से पचास दिन के बीच उनको सीबीटी टू या फिर नेक्स्ट स्टेज एग्जाम कराना ही कराना है हर हाल में रिजल्ट देने के बाद। तो इसीलिए उन्होंने रिजल्ट नहीं दिया था, इसलिए रिजल्ट में नौ महीने का टाइम लगा था। और बहुत से लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अप्रैल में रिजल्ट आ जाएगा, मई में आ जाएगा, जून में आ जाएगा, लेकिन मैं आपको बहुत पहले बताया था वहाँ पर भी कि उसका रिजल्ट सितंबर में आने वाला है। और कुछ लोग तो ये भी बोल रहे थे कि जब उसका रिजल्ट नहीं आया तो एनटीपीसी का रिजल्ट पहले आ जाएगा, लेकिन वहाँ भी वो लोग फेल हो गए। और मेरी बात वहाँ भी सच साबित हो चुकी है। मैं बोला था उसका रिजल्ट सितंबर में आएगा, सितंबर में उसका रिजल्ट आ गया है। और मैं फ्रेंड्स हर जगह फालतू बकवास नहीं करता हूँ, जब करेक्ट इन्फॉर्मेशन रहता है तभी देता हूँ। अभी कल एसबीआई का रिजल्ट आया है और मेंस एग्जाम डेट भी क्लियर हो गया, एडमिट कार्ड भी आ गया, जिसके बारे में पहले ही बता दिया था कि एसबीआई क्लर्क मेंस जो होगा फर्स्ट अक्टूबर को ही होगा और उसका रिजल्ट इक्कीस बाईस तक आ जाएगा और उसके साथ साथ तुरंत एडमिट कार्ड भी आ जाएगा। तो सारी बातें सच हो चुकी हैं। तो फ्रेंड्स मैं यही कहता हूँ, जहाँ पे मुझे करेक्ट इन्फॉर्मेशन रहता है वहीं मैं आपको डेट के बारे में बताता हूँ। एक्जैक्टली करेक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं रहता तो मैं बता देता हूँ, फ्यूचर की बात है, प्रोबेबिलिटी है, कंफर्म नहीं है, सब कुछ पॉसिबिलिटी पे ही डिपेंड करता है। और मैं हमेशा कहता हूँ रेलवे के बारे में करेक्ट इन्फॉर्मेशन निकालना लगभग इंपॉसिबल है, क्योंकि मैं इतने साल से लगा इस फील्ड में, मैं देख रहा हूँ, मैं बाकी सभी डिपार्टमेंट का इन्फॉर्मेशन निकाल सकता हूँ, चाहे एसएससी हो चाहे बैंकिंग सेक्टर हो, लेकिन रेलवे का इतना आसान नहीं है। इसलिए रेलवे के बारे में पॉसिबिलिटी पे ही बात कर सकते हैं। और मैंने आज तक यही कारण है रेलवे के बारे में कभी कोई एग्जैक्ट डेट नहीं दिया, क्योंकि उसका एग्जैक्ट डेट बताना पॉसिबल ही नहीं है। बहुत से लोग एक एग्जैक्ट डेट दे देते हैं, फिर फेक नोटिस वायरल करा देते हैं, फिर ये करते हैं, फिर वो करते हैं, और सारी बातें फेक निकल जाती हैं बाद में, ठीक है। लेकिन फिर भी वो लोग हार नहीं मानते। लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं रेलवे को कभी भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकता कब वो क्या कर दे, उसकी कोई गारंटी नहीं होती और ना ही कोई उसका इन्फॉर्मेशन पहले से लीक होता है। लेकिन एसबीआई के बारे में मैंने उसका प्रीलिम्स एग्जाम डेट भी आपको बताया था, मेंस एग्जाम डेट भी आपको बताया, सब कुछ सही निकल गया। क्यों? क्योंकि उसका इन्फॉर्मेशन लगभग सही से मिल जाता है, लेकिन रेलवे के बारे में ऐसा कुछ नहीं है। तो पहले हम न्यूज़ रिपोर्ट देख लेते हैं, आखिर क्यों सितंबर सितंबर चिल्ला रहे हैं आप लोग, सितंबर क्यों इतना उम्मीद लगाए, देख लेते हैं, ठीक है। तो ये देखिए क्या लिखा हुआ है, RRB NTPC CBT one result 2021 date, railway recruitment board RRB जल्द ही RRB NTPC CBT one result 2021 की घोषणा कर सकता है। विशेषज्ञों की माने तो यह परिणाम सितंबर माह में ही आने की उम्मीद है। गौरतलब है कि इस संबंध में आंसर की कि पिछले महीने यानी अगस्त में जारी अगस्त की पिछले महीने यानी अगस्त में जारी की जा चुकी है। ऐसे परिणाम को लेकर चर्चा जोरों पर है। जिन उम्मीदवारों ने RRB NTPC CBT one में भाग लिया था वे आरआरबी ऑफिशियल वेबसाइट पर नजर बनाए रखे। बहरहाल एनटीपीसी रिजल्ट से जुड़े अपडेट आपको टाइम्स नंबर डिजिटल जो अपने प्रचार कर रहे हैं मतलब नहीं है, ठीक है। जिनके कहने का मतलब है कि इनको जो विशेषज्ञ वो बता रहे कि इसी में रिजल्ट है। इन्हीं के विशेषज्ञ होते हैं जो नब्बे पंचानवे कट ऑफ बताते हैं, ऐसे विशेषज्ञ होते हैं, ठीक है। और इन लोगों के विशेषज्ञ हैं जो हर महीने एमआई का भी रिजल्ट निकाल रहे थे और हर महीने ग्रुप डी का भी एग्जाम कराते हैं अभी भी, ठीक है। ऐसे विशेषज्ञों से आप लोग दूर रहें और अपना लॉजिक खुद लगाएं, अपने दिमाग खुद लगाएं। तो फ्रेंड्स मैं क्यों कह रहा सितंबर बिल्कुल इंपॉसिबल है, क्योंकि इतना कम समय में रिजल्ट प्रिपेयर करना आसान नहीं है। और दूसरा रीजन एक और सामने आता है कि अक्टूबर में क्या है, रेलवे के पास डेट्स नहीं है। बीस अक्टूबर तक आपका एमटीएस चलने वाला है उसके बाद फिर टीसीएस कहीं और बिजी हो सकता है, आपको मालूम है, फिर नवंबर में भी डेट्स नहीं खाली हैं और वैसे एक महीने में रिजल्ट नहीं तैयार होगा, सबसे बड़ा रीज़न यही है। फिर अगर हम आगे बात करें कि अक्टूबर में रिजल्ट आ सकता है, तो मैं अक्टूबर की पॉसिबिलिटी की बात किया था, लेकिन अगर देखा जाए तो एग्जाम डेट्स खाली नहीं है, यानी अगर अक्टूबर में रिजल्ट देते हैं तो नवंबर में हर हाल में एग्जाम कराना होगा, लेकिन नवंबर में कहीं से भी डेट्स नहीं मिल पा रहे हैं, इस वजह से अक्टूबर में भी पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है रिजल्ट देने का। लेकिन अब बात करते हैं नवंबर और अगले साल का क्या मतलब सच्चाई है, इसके पीछे क्या लॉजिक है। तो फ्रेंड्स नवंबर में इसलिए कह रहा हूँ, नवंबर में पॉसिबल हो सकता है, इसलिए हो सकता है क्योंकि 15 दिसंबर तक जो है टीसीएस खाली हो जा रहा है और अगर रेलवे को लगता है कि एनटीपीसी सीबीटी 2 को ग्रुप डी से पहले करा दें तो 15 दिसंबर के जस्ट बाद एनटीपीसी सीबीटी 2 एक करा सकते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ लोग जो पहले हल्ला कर दिया अक्टूबर सितंबर वाला, तो वो फेक था फ्रेंड्स, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला था। लेकिन यहाँ दिसंबर में पॉसिबिलिटी बन सकती है, यानी कि अगर ये लोग ग्रुप डी को रोक दे, क्योंकि ग्रुप डी का लंबा एग्जाम चलने वाला लगभग ढाई तीन महीने चलने वाला है, तो हो सकता है लोग एनटीपीसी सीबीटी 2 पहले कराएं, यानी दिसंबर लास्ट वीक में और जनवरी फर्स्ट वीक तक मिला के वो एनटीपीसी सीबीटी 2 कंप्लीट अगर कर दें तो फिर क्या होगा, इसका रिजल्ट जो है नवंबर में आ सकता है। और अगर बाई चांस ये लोग ये सीक्वेंस देखें, पहले ग्रुप डी आया है, मान लीजिए उसका एक भी एग्जाम नहीं हुआ, इसका एक एग्जाम हो चुका है, तो हो सकता है पहले लोग ग्रुप डी कराएं, और अगर ग्रुप डी लास्ट वीक से स्टार्ट करते दिसंबर के, तो फिर ग्रुप डी मान के चलिए पूरा आपका फरवरी मार्च तक जा सकता है। और फिर जब फरवरी मार्च तक जाएगा तो इसका मतलब यही है कि फिर आपका जो रिजल्ट है एनटीपीसी का वो फरवरी मार्च के ही आसपास आएगा और तुरंत फिर एग्जाम कराया जाएगा सीबीटी 2, क्योंकि बस ये तो तय है कि जब तक एग्जाम डेट कंफर्म नहीं होगा सीबीटी 2 का तब तक रिजल्ट नहीं आने वाला है, चाहे आप सितंबर में हल्ला कर लें या फिर अक्टूबर में हल्ला कर लें, सब कुछ डिपेंड करेगा एग्जाम डेट पे डिपेंड करेगा। अगर एग्जाम डेट कंफर्म हो जाता है उनका कि उनको सेंटर वगैरह मिल जाता है, सब कुछ टाइम मिल जाता है, सीबीटी 2 के लिए कंफर्मेशन मिल जाता है, तो फिर वो रिजल्ट जारी कर देंगे उसके 15 दिन पहले, 20 दिन पहले, 30 दिन पहले, मैक्सिमम 50 दिन पहले, उससे ज़्यादा पहले वो जारी नहीं करते रिजल्ट। इसलिए सितंबर में बिल्कुल भी पॉसिबिलिटी नहीं है। सितंबर में वैसे भी रिजल्ट अभी प्रिपेयर नहीं हुआ, अभी लोग ऑब्जेक्शन वगैरह चेक कर रहे हैं, उसके बाद ही कुछ होने वाला है। अभी फाइनल आंसर की प्रिपेयर करेंगे, फाइनल आंसर की प्रिपेयर करने के बाद नॉमिनेशन प्रोसेस अपनाएंगे, फिर नॉमिनेशन में काफ़ी लंबा टाइम लगने वाला है क्योंकि इतना आसान नहीं, इतने सारे कैंडिडेट्स हैं, तो आप समझ सकते हैं कंप्यूटर भी वर्क करता है, उसे भी टाइम लगता है, ठीक है। वहाँ जादू कोई नहीं लगता है कि मतलब एक सेकंड में तुरंत हो कोई भी काम, तो ऐसा कुछ नहीं होता है, वहाँ भी टाइम लगता है फ्रेंड्स। तो इसलिए सितंबर में रिजल्ट आना बिल्कुल इंपॉसिबल है, जो मैं आपसे शुरू से कह रहा हूँ। बाकी मानना ना मानना आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप मानते हैं कि नहीं मानते हैं, क्योंकि कहने को बहुत से लोग ये भी कह देते हैं कि रेलवे में एनएससीआईटी एग्जाम कराएगा, ये कराएगा, वो कराएगा, लेकिन सच्चाई आपके सामने है, एग्जाम आपका टीसीएस ही करा रहा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।